एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल एंड जय श्री राम। कैसे हैं आप लोग? I hope you all are doing great और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, एकदम बढ़िया। आज हम लोग रिएक्शन देंगे, वीडियो बेसिकली होने वाली है जो कि India स्ट्राइक चल रहा था, मतलब India और Pakistan का ड्रोन्स का जो इशू चल रहा था, रिसेंटली जो drone का इशू हुआ था, तो उसके ऊपर जो है वो आज एक prashant dhawan सर की वीडियो आ गई है। इस वीडियो के ऊपर आज हम लोग रिएक्शन देंगे एंड वीडियो ज़रूर देखिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा, आपको अच्छी लगेगी। सो, चलते हैं वीडियो की तरफ और रिएक्ट कर लेते हैं। So here we go.
नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू world affairs. मैं हूं prashant dhawan। नाउ कुछ ही दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी jammu airbase के टेरर अटैक को लेकर, और उस वीडियो में मैंने आपको कैटेगोरिकली ये बोला था कि पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई है कि आने वाले कुछ महीनों में एक बार प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन अगर हो गई इस अटैक की तो India एक और सर्जिकल स्ट्राइक कर सकता है Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर में, जहां पर ये आतंकवादी संगठन छुपे हुए हैं जो आज के समय अटैक करें India को। नाउ रिसेंटली जो हमारे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है, सेम बात इन्होंने यहाँ पर कही है कि India will hit back. ये कह रहे हैं India रिटेलिएट करेगा सही टाइम पर, at a time place of its choosing. हम लोग चूज करेंगे कब रिटेलिएट करना है, कब अटैक करना है, मगर जो drone अटैक्स हुए हैं उसका हम बदला लेंगे। और आगे इन्होंने ये भी ऐड किया है कि अगर Pakistan ड्रोन्स का इस्तेमाल करता है या फिर हाइब्रिड वॉरफेयर यूज करता है, हाइब्रिड में ज़्यादातर ये लोग यही करते हैं कि जो इनके टेररिस्ट हैं, जो आतंकवादी संगठन है, इनको बॉर्डर के करीब आगे कर देंगे, इनके थ्रू ये ड्रोन्स लॉन्च करेंगे। तो इन अटैक्स के बारे में यहाँ पे CDS कह रहे हैं कि कोई भी ऐसा अटैक अगर होता है इंडियन सिविलियंस पर या मिलिट्री एसेट्स पर, इसकी हम प्रॉपर रिटेलिएशन करेंगे। ना अभी के लिए आप अगर देखो तो जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, इन्होंने कंप्लीटली टेक ओवर कर लिया है आईएएफ के जम्मू स्टेशन को, और ये यहाँ पर जांच पड़ताल कर रहे हैं कि Drone अटैक आया कहाँ से था। India ने अभी तक ऑफिशियली ये कहा नहीं है कि ये आतंकवादी हमला Pakistan से आया है। हालांकि जो इनिशियल इन्वेस्टिगेशन यहाँ पर हुई है उससे साफ पता लग रहा है कि डेफिनेटली ये एक आतंकवादी हमला है और इसका एक कनेक्शन है विद Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर। ना यहाँ पर मैं चाहता हूँ एक बार हम देखें 2016 के केस को कि उरी में जब आतंकवादी हमला हुआ उसके रिस्पॉन्स पे India ने जब सर्जिकल स्ट्राइक करी थी तब क्या माहौल था, तब क्या क्या कहा गया था। और हाँ, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सूचना, कई बार लोग मुझे कहते हैं कि पीजी टेन से तो डिस्काउंट मिलता है टेन परसेंट, और बड़ा डिस्काउंट चाहिए, we want a bigger discount. देखिए बिगर डिस्काउंट आपको यहाँ पर मिल सकता है, आप फ्री में पा सकते हैं अनअकैडमी का यूपीएससी कोर्स।
Free में
कल है यहाँ पर absolutely free of cost all India Unacademy combat test. इसका जो लिंक है ये मैं दे दूंगा नीचे कमेंट सेक्शन में एक वीडियो की, यहाँ पे आपको मिल जाएगा इसका लिंक।
इसको क्लिक कर लो। अगर आपने अनअकैडमी की ऐप डाउनलोड नहीं करी तो गूगल प्ले स्टोर पे जाकर अनअकैडमी की ऐप डाउनलोड कर लो और फिर यहाँ पे लिंक पे क्लिक करना और फिर यहाँ पे जाओ एनरोल नाउ पर और फिर यहाँ पर क्लिक कर लो कल के टेस्ट के लिए एनरोल। कल सुबह 11 बजे ये टेस्ट होगा। कल संडे है, आप आराम से सुबह सुबह उठकर प्रिपेयर कर सकते हैं और 60 मिनट्स का ये टेस्ट होगा। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, वेरियस और सब्जेक्ट्स के यहाँ पे क्वेश्चन आएंगे। अगर यहाँ पे आपकी रैंक आती है 1 से लेकर 3 तो आपको मिलेगा फ्री 1 साल का यूपीएससी कोर्स। उससे कम रैंक भी अगर आती है 4 से लेकर 10 तो 75% डिस्काउंट ऑन यूपीएससी कोर्स। सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है एनरोल नाउ पर। कोड यहाँ पे आपसे अगर मांगे तो कोड डाल देना यहाँ पर पी डी टेन और अपने आप आपके मोबाइल फोन पर कल सुबह 11 बजे से पहले नोटिफिकेशन आ जाएगी कि तैयार हो जाइए, टेस्ट होने वाला है।
P D ten
जब टेस्ट कंप्लीट होगा तो इसका रिजल्ट भी आपको मिलेगा और मैं अपनी तरफ से कोशिश करूंगा कि जो ये लिंक है ये मैं आपको प्रोवाइड कर दूं अपने टेलीग्राम ग्रुप पर, फेसबुक पेज पर, ताकि आप आराम से इसको एक्सेस कर पाएं। ना अगर हम जाएं 18 सितंबर 2016 में, तो उस वक्त एक फदाइन हमला हुआ था Pakistan से India में। आतंकवादी आए Pakistan से और India का एक शहर है उरी, यहाँ पर हमारे सोल्जर्स पे अटैक हुआ।
Uri
19 सोल्जर्स हमारे यहाँ पर वीर गति को प्राप्त हो गए। और उरी बाय द वे यहाँ पे आप देख लो बिल्कुल लाइन ऑफ कंट्रोल के पास में आपको मिलेगा। ये तो इंटरनेशनल बॉर्डर है, बिल्कुल इसके साथ से यहाँ पे गुजरती है द लाइन ऑफ कंट्रोल। तो यहाँ पे लाइन ऑफ कंट्रोल क्रॉस करके आतंकवादी आए और अटैक कर दिया। India ने इसके रिस्पॉन्स में बहुत प्रोटेस्ट किया। India ने Pakistan के हाई कमीशन को कंप्लेन करी, बताया कि यहाँ पे आतंकवादी Pakistan से आए थे, इनको प्रूफ दिखाया, एविडेंस दिखाया, मगर Pakistan ने सिंपली यहाँ पर ये बोला नॉट इनफ एविडेंस, कुछ यहाँ पे प्रूव नहीं होता कि ये आतंकवादी हमला Pakistan से हुआ था।
hmm
नाउ जब Pakistan की तरफ से कोई भी यहाँ पर इस पे एक्शन नहीं हो रहा था तो उसके बाद India ने 29 सितंबर को 11 दिन के बाद एक सर्जिकल स्ट्राइक कंडक्ट किया Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर में। इंडियन आर्मी के लोग Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर में गए, जो भी यहाँ पे आतंकवादी थे इनको मारा और फिर वापस आ गए। अब इसके रिस्पॉन्स में Pakistan ने उस टाइम यही बोला था कि कुछ हुआ ही नहीं है यहाँ पे, इंडियंस बस एलओसी के काफ़ी करीब आ गए थे और उन्होंने यहाँ पर फायरिंग करी और हमने यहाँ पे जवाबी फायरिंग करी, उसके अलावा कुछ हुआ नहीं। जबकि बीबीसी, दी इकोनॉमिस्ट, दुनिया भर के जो इंटरनेशनल न्यूज़ आउटलेट्स हैं उन्होंने यहाँ पे रिपोर्ट किया है कि India काफ़ी अंदर आ गया था लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर में हमारी आर्मी थी और हमने यहाँ पे काफ़ी आतंकवादियों को मारा था। Pakistan ऑब्वियसली इस पूरे इंसिडेंट को डाउन प्ले इसलिए कर रहा था क्योंकि अगर ये यहाँ पे एडमिट करते कि India कई किलोमीटर्स अंदर आ चुका था लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के, तो अपनी जनता को जवाब देना पड़ता और जो इनकी खुद की जनता है ये इन पर दबाव डालती, जैसे इसराइल के केस में दबाव डालती है कि इसराइल पर न्यूक्लियर बॉम्ब अटैक कर दो, India पर भी वो कहते कि India पर भी अटैक करो, उन्होंने हम पे अटैक किया है, तो Pakistan ने डाउन प्ले कर दिया सारा इंसिडेंट। अब इस पर्टिकुलर केस को आप अगर देखो जो जम्मू में हुआ है, यहाँ पे हमारे Indian air force chief already कह चुके हैं कि जो जम्मू में हुआ है ये एसेंशियली था एक आतंकवादी हमला, जहां पे पूरी कोशिश करी गई कि भारत के जो एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर हैं इनको drone के जरिए ड्रॉप किए गए एक्सप्लोसिव से डिस्ट्रॉय किया जाए। हालांकि जो इनका अटेम्प्ट था ये फेल कर गया। और जो एक्सप्लोसिव्स यहाँ पर यूज़ किए गए हैं ये हाई एक्सप्लोसिव्स हैं, ये ऐसा नहीं है कि कुछ लोग रैंडमली क्रिएट कर सकते हैं, ये डेफिनेटली किसी प्रोफेशनल आर्मी या फिर एक बड़े आतंकवादी ग्रुप ने इनको प्रोवाइड किया था। तो देखो, मैं यहाँ पे कहूँगा बहुत ही ज़्यादा हाई पॉसिबिलिटी है कि एनआईए ने अगर हल्का सा भी यहाँ पे सबूत देके कह दिया कि ये हमला हुआ था Pakistan से, तो जो CDS ने कहा है वो हो जाएगा। अब ये डिपेंड करता है कि India टाइम कब चूज करता है अटैक करने का, एक महीने बाद, दो महीने बाद, क्योंकि इस बार Pakistan काफ़ी हद तक रेडी होगा। इन्होंने पीओके में बहुत बदलाव किए हैं जब से पहला सर्जिकल स्ट्राइक हुआ है। तो CDS ने यहाँ पर बिल्कुल सही बात बोली है कि हम लोग वेट करेंगे, जब हमको सही लगेगा कि अटैक करने का टाइम आ चुका है तब हम अटैक करेंगे। ना इस सब के अलावा India क्या कर सकता है, एक नीड यहाँ पर यह भी है कि जो ये drone अटैक्स हो रहे हैं इनको हम ट्रीट करें एज सीज फायर वायलेशन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको पता होगा कि फरवरी 24 2021 को भारत और Pakistan ने आपस में एक एग्रीमेंट किया कि अब एलओसी पे होगा सीज फायर, जो पिछले कई सालों से लगातार यहाँ पर फायरिंग चल रही थी। रोज न्यूज़ आती थी कि हमारे जवान वीरगति को प्राप्त हो गए, Pakistan के कई जवान मारे गए एलओसी पर फायरिंग पर। ये फायरिंग फाइनली रोक दी गई थी फरवरी 24 को। ना यहाँ पर नीड क्या है कि अगर ऐसा अटैक होता है और ये प्रूव हो जाता है कि ये अटैक कहीं ना कहीं से लिंक्ड है फ्रॉम पीओके, यहाँ पे भारत को मानना चाहिए कि सीज फायर की वायलेशन हुई है, हम वापस अब फायरिंग स्टार्ट करेंगे Pakistan को, क्योंकि जिस तरीके से India ने यहाँ पर फायरिंग करी थी लास्ट टाइम Pakistan को, ये लोग इसको झेल नहीं पाए थे। ऑन एन एवरेज आप अगर देखो तो Pakistan के कई ज़्यादा इनके जो रेंजर्स हैं और जो इनके सोल्जर्स हैं ये मारे गए थे बॉर्डर पर। और इसलिए भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ने यह भी कहा है कि if you मतलब Pakistan are going to use indirect systems to disrupt harmony and cause damage, it amounts to a violation of ceasefire. तो ये भी बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी है कि एनआईए की इन्वेस्टिगेशन में अगर पाया गया कि Pakistan की यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट है या फिर या फिर किसी ग्रुप की वहाँ पे इन्वॉल्वमेंट है, तो India ये भी कह सकता है कि ये एक सीज फायर वायलेशन है, जो एग्रीमेंट इससे पहले हुआ था 24 फरवरी को, it stands null and void. मगर इस सब के बीच हमको यहाँ पर ध्यान ये भी रखना होगा कि चाइना के साथ हमारा स्टैंड ऑफ अभी भी चल रहा है। हम यहाँ पे अफोर्ड नहीं कर सकते कि स्मॉल स्केल वॉरफेयर हो जाए चाइना और Pakistan दोनों के साथ। अगर मान लीजिए ऐसा सिनेरियो होता है कि हमारे जवान फिर से जाते हैं पीओके में, वहाँ पे कॉन्फ्रंटेशन बढ़ जाती है और चाइना से भी यहाँ पे प्रेशर आता है, तो ये हमारी तरफ से एक बहुत स्मार्ट मूव होगा नहीं। India के लिए बेस्ट केस सिनेरियो ये है कि हम विंटर्स का वेट करें, अक्टूबर नवंबर के आसपास तक का हम वेट करें।
अच्छा, विंटर्स का।
एक बार यहाँ पर जब बर्फ़ पड़नी शुरू हो गई और यहाँ पे उसके बाद सोल्जर्स अपने आप पीछे हट जाते हैं, वो टाइम देखिए काफ़ी अच्छा होगा एक सर्जिकल स्ट्राइक करने का ऑन Pakistan. उस टाइम चाइना की तरफ से भी एक स्मॉल स्केल वॉरफेयर होने के चांसेस मैं कहूँगा बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएंगे। तो बात बिल्कुल सही है, हम इसकी रिवेंज लेंगे, we will hit back but at a time of our choosing. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.
So वैसे drone करते वक्त Pakistan, अगर Pakistan से कंफर्म हो गया है कि वो Pakistan, वैसे तो अभी कंफर्म नहीं हुआ, लेकिन आ, अगर इन केस Pakistan से हुआ है ये, ठीक है, तो फिर Pakistan को भी रेडी रहना पड़ेगा क्योंकि बदला तो लेंगे ही। तो अब जो ये लोग बता रहे हैं ना, जैसे कि इन्होंने कहा कि मतलब सर्जिकल स्ट्राइक होगी, लेकिन कब होगी इसका कंफर्म नहीं है, वो टाइम और वक्त देखकर बताया जाएगा। एंड ऑल्सो मुझे लगता है कि अभी वैसे भी समर, समर नहीं विंटर आने वाला है, समर तो खैर चल रहा है, विंटर आने वाला है, तो विंटर में ही ये लोग कुछ इस तरह का करेंगे क्योंकि वहाँ पर माहौल ऐसा होगा, सारी सिचुएशन ऐसी होगी, बर्फ़बारी, ठंडक, कूलिंग, तो उस वक्त जो है ना वो मेरे ख्याल से ये करेंगे। जैसे कि प्रशांत सर ने भी कहा कि जब ठंड होगी उस टाइम पर, लेकिन अभी वैसे कंफर्म तो नहीं हुआ, लेकिन वही बात है, ऑफिशियली गवर्नमेंट ने भी, इंडियन गवर्नमेंट ने ये अनाउंस नहीं किया कि वो Pakistan की तरफ से था या कहीं और की तरफ से था। अभी वो खुद सर्च कर रहे हैं, लेकिन लेकिन अगर ये Pakistan ने किया है तो इससे बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है, बहुत, मतलब यार मुझे तो समझ नहीं आती कि ये drone वाला सिस्टम तो समझ ही नहीं आया कि इसने इसमें ऐसा ऐसा क्यों किया गया। मतलब ये तो एक वो छोटी सी बच्चों वाली बात हो गई, अगर करना ही था तो कोई बड़ा करते तो समझ भी आता। मतलब वैसे तो मेरी नज़रों में ये करना ही नहीं चाहिए था। अगर वैसे मैं फॉर एग्जांपल मैं ये सोच रही हूँ कि ये drone वाली गेम इन लोगों ने कैसे खेली है, मतलब ये तो मजाक कर दिया। अगर इस तरह का पंगा लेना ही था, टांग अड़ानी ही थी, तो फिर कोई बड़े करके दिखाते हैं ना, तो पता भी चलता है कि हाँ इन्होंने कुछ किया है। अब इतनी सी हरकत करके ये लोग इतना बड़ी मुश्किल में फंस गए हैं। मुश्किल में तो नहीं, खैर इनको भी आइडिया होगा ही कि इसका नतीजा क्या होने वाला है। अगर Pakistan ने ऐसा किया है तो फिर उसका मुआवजा तो देना पड़ेगा। लेकिन चूँकि उरी में इससे पहले अटैक हो चुका है और उसके बाद फिर भारत ने जो है वो 19 लोग जो है उनके मतलब उनकी डेथ हो गई, शहीद हो गए। एंड उसके बाद फिर भारत ने उसका बदला भी लिया, कश्मीर में अपने लोगों को भी भेजा एंड उसके बाद जो है वो स्ट्राइक भी हुई और उस टाइम पे पता चला कि कुछ भी नहीं हुआ और जो है सिर्फ दरख्त ही तो कटे थे, दरख्त ही तो टूटे थे और ये हुआ था वो हुआ था।
तो खैर ये सारी चीज़ें जो है वो हमें अब सुनने को भी मिली और इसके अलावा उस टाइम पर तो खैर इसका बड़ा ही इंटरनेशनल मीडिया ने भी बहुत कवर करने की कोशिश की, बट मेरे ख्याल से उस टाइम पर इंटरनेशनल मीडिया को भी जाने की परमिशन नहीं दी गई थी उस साइड पर, लेकिन उसके बाद फिर कुछ टाइम के बाद जाने की परमिशन मिल गई थी। तो खैर हुई थी तो एक्सेप्ट भी कर लेना चाहिए जब स्ट्राइक हुई थी, और इस तरह से तो खैर मना नहीं करना चाहिए, लेकिन इन लोगों ने हमेशा से ही इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया और जो है वो अपना मजाक भी बनाया और बहुत सारे लोग जो हैं वो कह भी रहे हैं कि हुआ है फिर भी नहीं। और जैसे कि 1971 में भी यही हुआ था कि इन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया था कि कुछ हुआ है कि नहीं हुआ, और इन दैट टाइम वो लोग उन्होंने यही कहा था कि ये नहीं, 1971 में नहीं, आ, ये था कारगिल वॉर में जब ये Pakistan और Pakistan और India की जंग हुई थी उस टाइम पर। आ, उस टाइम पर इन्होंने क्या कहा था कि जो है ना ये तो हमारे फ़ौजी नहीं है, ये तो हमारे हैं ही नहीं। और उस टाइम पर भी यही हुआ था ना, तो बॉडीज़ उनकी लेकर नहीं गए थे, वहीं पर ही पड़ी रही थी। तो खैर ये तो एक्सेप्ट उस टाइम पे भी नहीं किया था, अब भी नहीं किया। और फिर फिर वही लोग हैं जो पार्लियामेंट में आके कहते हैं कि हाँ ये तो हमने किया था, हम, और वो मतलब उसी में से ही कुछ इन लोगों की आपस में एक्चुअली बनती भी तो नहीं है, कोई कुछ कहता है कोई कुछ कहता है, तो कोई कहता है कि हाँ हमारी तरफ से था, कोई कहता है नहीं हमारी तरफ से तो नहीं था, ये मुक्कर ही जाते हैं, कुछ हुआ ही नहीं है, ऐसे बोल रहे होते हैं। एनीवेज गाइज, जो भी हो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, और आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। लेकिन आ, मेरी बात का सिर्फ कहने का मतलब इतना ही है कि अगर भारत Pakistan की तरफ से ये हुआ है तो ये Drone वाला जो सिस्टम है वो बहुत ही बच्चों वाला खेल हो गया। मुझे तो शेख रशीद वाली बात याद आ रही है, पाव पाव वाले, तो ये पाव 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 वाले ही भेजे इन्होंने Drone में। तो खैर अगर टांग अड़ानी थी, पंगा लेना था, तो उसमें आप कुछ ऐसा करके दिखाते तो पता भी तो चलता ना यार कुछ किया है। ये Drone वाला सीन तो मजाक बना के रख दिया, मतलब ये तो बच्चों वाली खेल है, इस तरह से तो बच्चे करते हैं। एनीवेज ये है कि सब अच्छा हो और किसी को भी नुकसान ना पहुंचे, किसी की जानों को। और ये पता नहीं सीज़ फायर होने के बावजूद भी ये दोबारा से इस तरह की चीज़ें दोबारा सुनने को मिल रही हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा अनफॉर्चुनेट है और मुझे भी बहुत बुरा लगता है। बट क्या कर सकते हैं, इनको हम लोग आ, कुछ भी नहीं कह सकते, बट ये कह सकते हैं कि प्लीज़ सुधर जाओ। <laughs> मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, टिल then take care, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मैं हूँ Saima Pirzada.